नमस्कार दोस्तों सागात है आप सभी का YFM सिक्वारिटी में दोस्तों लक्स यानि के लुमेंज पर स्क्वार मीटर आप कैमरे के डब्बे में आप देखते होंगे कि ये लिखा हुआ राता है किसी में 0.01, किसी में 0.02, किसी में 0.1 या किसी में 1.0 या 2.0 ये है क्या और ये आपके कैमरे की क्वालेटी को किस हद तक प्रभावित करती है ये समझना आपके लिए बहुत ही जरूरी है चोकि ये इनफॉर्मेशन अभी तक आपको ये नहीं होगी ये 100% मैं स्योर हूँ और ऐसा कोई भी वीडियो मुझे किसी भी प्लेटफॉर्म पे नहीं मिला ज जा इसका मतलब होता है और इससे देख करके से हम समझ पाते हैं कि कौन सा कैमरा जो है किस तरह से पिक्चर क्यालिटी को गैदर करेगा इन सभी चीजों को आज हम समझेंगे इस वीडियो में तो चैनल को सब्स्राइब करकर बेल बटन को हिट जोर कर दीजेगा वीडियो को कितनी लाइट है वो लक्स के द्वारा जो है वो मापा जाता है अब आप समझ लेजे कि बाहर में जो है आपका आउट्डोर में जो है डायरेक्ट सनलाइट में जो है कितना लाइट की इंटेंसिटी है ये आपको नहीं पता उसको आप माप ने सकते लेकिन आप एक अंदा वार है आपके वो लक्स पे आपका 0.01 या फिर 0.2 अगर इस तरह से जो भी लक्स डिफाइन होता है इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके कैमरे में जो है लॉ लाइट कंडिशन में किस तरह से आपका सिकुरिटी कैमरा काम करेगा और पिक्चर क्वाल्टी जो है वो कैसी आपको मिलेगी इसलिए यह समझना बहुत ही ज़रूरी है कि लाइट इन्टेंसिटी जो है यह लक्स की जो रेटिंग है इसका क्या मतलब है समझ लीजिए कि एक लक्स की रेटिंग को अगर हम करते हैं कि यह है क्या तो एक quarter यानि कि एक चौथाई moonlight यानि कि चंद्रमा का जो light होता है moonlight जो होता है आपका पूर्णिमा की राज जो होती है उसमें आपका जो one fourth यानि कि पूरी तरह से आपका half एक कोना आगर समझ लेजे कि आपका जो moon है उसका one fourth जो part है वो आपका 0.01 lux intensity जो होता है आपका इसका फूल moon यानि कि clear night में आपको 0.27 lux से one lux तक light की intensity होती है और एक family room में जो light होती है जो आप LED light वगरा जो भी आप जलाते हैं आप family room में वो 50 यानि कि 50 lux तक की होती है light की त्रिवता जो intensity है इसके बाद overcast dark day यानि कि आपका dark day जो है या बादल वगरा जो इस तरह से overcast day जो होता है वहाँ पर आपको 100 lux तक intensity होती है और आपका direction light की अगर मैं बात करूं तो 30,000 से लेके 1,30,000 तक जो है light की intensity होती है आपका lux होता है तो यह तो आपका पैमाना है intensity जो light का होता वो हम लोग लक्स से जो है यह मापते है lumens per square meter लेकिन अब camera में जो इसका जो प्रभाव पड़ता है यह एक आपको deeply समझने के जरूरत है पूरा वीडियो ध्यान से देखेंगा नहीं तो जरा में miss होए तो आपको समझ में नहीं आएगा कि इसका आखिर में मतलब है क्या दिखिए आपका simple सा एक concept है कि अगर आपका 0.01 lux है यानि कि आपका एक quarter आपका moon light के परावर जो light है आपके room के अंदर वहां तक आपका camera अगर वह आपके camera के डबे में 0.01 दरसाया गया तो वहां उस light पर यानि कि एक quarter moon light के इसाब से अगर वहां पर light हुई तो वहां तक आपका camera जो अच्छी तरह से visible create कर पाएगा वह अच्छी तरह से picture quality को ले पाएगा वह camera produce कर पाएगा अपने video के quality को लेकिन अगर इस आपका .01 lux से अगर कम हुआ तो वह night vision पर काम करना शुरू कर देगा वहां पर IR LEDs light जल जाएंगे, on हो जाएंगे तो यह चीज़ें होती है अब आप चाहिए eco camera के बात करें या फिर आप 24 LEDs वाले normal camera के बात करें तो यहां पर आपका 0.01 है ठीक है 0.001 है आपका lux है 001 यानि कि इससे भी कम है तो यानि कि उससे आपका फोर जो one quarter यानि कि एक चौथाई आपका moonlight के जैसा जो light आपके room के अं तो बहुत ही मन के समझ लिए कि minimum light में भी आपका camera जो है कोसिस करता है वीडियो लग light को produce करने का वो उस कम light में भी यानि कि minimum से minimum light में भी वो अच्छी picture quality को ले सकता है आपकी camera में यह च्छमता है यही आप नया आप eco light जो सीरीज आया है जिसका बढ़े मैं आपको बता हू समझें तो बहुत ही minimum light में भी camera अच्छी तरह से cover कर लेगे लेकिन इसका एक नुकसान जो है एक side effect आप समझ लेजिए side effect तो नहीं लेकिन इसका by default एक जो नुकसान यह है कि आप समझें कि आपका one lux अगर है तो one lux तक आपके light जो है वहां से अगर कम होता है आपके room का light तो वहां से जो वो IR LED जो वहां पर infrared LED आपके on हो जाएंगे night vision लेना सुरू हो जाएंगे लेकिन अगर 0.001 तक तो ठीक है जो आपके 24 LED वाले camera या फर eco light वाले जो eco camera में जो आता है लेकिन अगर eco light में 0.002 की जो lux rating है वहां पर क्या होगा कि आपका minimum light जो है camera कोसिस करेगा picture को लेने में dots बहुत जादा वहां पर आने के संभावना है यह याद रखिएगा dots बहुत जाएंगे अगर यहां पर 0.001 राता तो वहां पर LED जो है इंफारेट LED वहां पर light जल जाएंगे और IR LED जल जाएंगे तो फिर picture quality जो है उस जो minimum light condition जो होता है उससे बहतर हो जाएगा picture quality उस समय लेकिन ऐसा नहीं हो सकते हो पाता है और जिस कारण से आपका eco light camera जो है यह माना जा रहा है जो नया एक मैने launch हो यह उस camera के launch होने पर एक मैना ही हुआ है और उस camera की quality है वह काफी कम माना जा रहा है चुकि वह low light condition में अगर आपको यह बहुत brighter light है सब को सही है तो वह ठीक काम करता है लग भग लेकिन अगर आपके low light conditions है या कहीं पर shadow है कहीं पर आपका ठोड़ा light है कहीं पर dark है पूरे room में clear light नहीं है तो वहाँ पर dark वाले areas में जो है वहाँ पर आपके dots आते हैं बहुत ही खराब picture quality हो जाती है यह एक कारण है इसलिए आप IT camera में आप dots के problem आने सुरू हो जाते हैं यह सारी चीज़े जो है light intensity पर निर्वर करता है मुझे उमीद है कि मैंने जो आपको समझाने की कोसिस की है यह आपको समझ में आगया होगा अच्छी तरीके से और उमीद कर जरूर करूँगा कि इस वीडियो से आप जरूर लाव उठाएंगे और ज्यादा से ज्यादा सेयर करेंगे वीडियो को like जोड़ कर दीजेगा चैनल को subscribe करके bell bell को hit जोड़ कर दीजेगा जाते जाते धनिवाद